बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम, welcome to smiley food और मैं हूं नाहिद। आज हम बनाएंगे ईद की दावत के लिए स्पेशल goshtKaSalan। ईद के मौके पर बहुत ही आसानी से झटपट कुकर में बनकर तैयार हो जाता है। इस दानेदार कोरमे को देखते ही मेहमानों के मुंह में पानी आ जाएगा। तो चलिए इस मज़ेदार गोश्त के कोरमे को मैं किस तरह से बनाती हूँ देख लेते हैं।
बड़े के goshtKaSalan बनाने के लिए यहाँ पर मैंने तीन मीडियम साइज़ की प्याज को पहले से ही फ्राई करके रख ली हूँ। और देख रही प्याज को बहुत ज़्यादा हमें जलाना नहीं है, इस तरह से हल्का सा गोल्डन कलर आ जाए ना तो इसे फटाफट से निकाल लेना है। अभी ये प्याज को मैं साइड में रख देती हूँ और बाकी कोरमे की तैयारी कर लेते हैं हम। आज मैं कोरमा कुकर में बनाऊंगी जो झटपट बनकर तैयार हो जाएगा। तो देखिए प्याज फ्राई करके तेल बचा है, वही तेल है, ये एक कप तेल ली थी मैंने, उसी में हम कुछ खड़े मसाले डालेंगे। यहाँ पर एक तेज़ पत्ता है, तीन से चार हरी इलायची है, दो से तीन लौंग है और तीन से चार काली मिर्चें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। यहाँ पर मैंने मूंगफली का तेल ली हूँ, उससे खुशबू बहुत अच्छी आती है। आप चाहे तो आधा तेल और आधा घी भी ले सकते हो। खड़े मसाले फ्राई हो गए हैं। यहाँ पर मैंने आधा किलो यानी 500 ग्राम बड़े का गोश्त ली हूँ। आप चाहे तो मटन भी ले सकते हो। इसे मैंने अच्छे तरह से धोकर इसका सारा पानी निकाल ली हूँ। मटन को डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साथ ही में हम दो चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट भी डाल देंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह से फ्राई कर लेते हैं। अदरक लहसुन भी इसमें अच्छी तरह से भुन जाएगा और गोश्त में भी बहुत अच्छा टेस्ट आ जाता है। इस तरह से कोरमे में हम फ्राई करके लेते हैं। तो यहाँ पर दो से तीन मिनट हो गए। तेज़ आंच पर मैंने गोश्त को और अदरक लहसुन को अच्छी तरह से फ्राई कर ली हूँ। इस तरह से जब हम तेल में गोश्त को फ्राई करते हैं ना तो गोश्त जल्दी गल जाता है और अंदर तक सभी मसालों का फ्लेवर भी बहुत अच्छा आता है। अब इसमें हम डालेंगे सूखे मसाले। उससे पहले मैं गैस की फ्लेम धीमी कर देती हूँ ताकि मसाले हमारे जले नहीं। तो एक चम्मच फुल भर के मैंने लाल मिर्च का पाउडर ली हूँ। मिर्च आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। डेढ़ चम्मच है यहाँ पर धनिया पाउडर, थोड़ी सी मैंने हल्दी पाउडर ली है और नमक है इधर टेस्ट के मुताबिक। तो ये मसाले डाल देते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मसालों को भी हमें गोश्त के साथ अच्छी तरह से भून लेना है धीमी आंच करके दो से तीन मिनट के लिए। दो से तीन मिनट हो गए, मैंने धीमी आंच पर मसाले को बहुत अच्छी तरह से भून ली हूँ। अब इसमें डालेंगे हम पानी, क्योंकि यहाँ पर हमें गोश्त को गलाना है। एक गिलास मैं पानी डाल रही हूँ, तो मैं कुकर में गला रही हूँ, उस हिसाब से मैं एक गिलास डाल रही हूँ। अगर आप पतीले में गोश्त को गला रहे हो तो आपने थोड़ा पानी ज़्यादा डालना है। एक बार मिक्स कर देंगे।
और कुकर का ढक्कन लगाने के बाद हमें एक सीटी तेज़ आंच पर लेना है, बाकी 15 से 20 मिनट के लिए धीमी आंच पर पकाना है। ये बड़े का गोश्त है इसीलिए थोड़ा गलने में टाइम लगेगा, आप उस हिसाब से गोश्त को गला लेना। और गोश्त में थोड़ी सी कसर बाकी रहे, यानी 90% तक गोश्त गल जाए ना, वहाँ तक हमें गोश्त को गलाना है। गोश्त को हमने कुकर में गलने के लिए रख दिया है। वहाँ तक देखिए ये जो हमने प्याज फ्राई करके रखी है ना, उसे हमें हाथों की मदद से इस तरह से दरदरा सा क्रश कर लेना है, या फिर आप मिक्सर जार में डालकर इसे दरदरा पीस ले पानी डाले बिना। और दूसरे भी मसाले वो भी बता देती हूँ मैं आपको। ये देखिए कोरमे के लिए हमें चाहिए यहाँ पर 100 ग्राम दही। तो दही बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है, फ्रेश दही लेना है हमें। और यहाँ पर 3 चम्मच है नारियल का बुरादा, जो सूखा नारियल आता है ना उसका बुरादा लिया है मैंने। और 3 चम्मच है मेरे पास सूखा मावा यानी खोया। तो अगर आपके पास ये खोया नहीं है तो आप इसकी जगह पर 4-5 काजू और 4-5 बादाम लेकर भी पीस सकते हो, तो कोरमे का टेक्सचर बहुत अच्छा आता है। तो इन तीनों को हमें मिक्सर जार में डालकर पीस कर इसका पेस्ट बना लेना है। अब कोरमे का खुशबूदार गरम मसाला पीस लेते हैं हम। तो उसके लिए देखिए 4-5 हरी इलायची ली हूँ। कोरमे में हरी इलायची का फ्लेवर ज़्यादा होता है, तो ये हरी इलायची 4 से 5, एक दालचीनी का टुकड़ा है, यहाँ पर जावित्री का एक बड़ा फूल है, यहाँ पर जायफल का छोटा सा टुकड़ा है और 12 से 15 काली मिर्चें हैं, 4 से 5 लौंग है, 1 चम्मच ज़ीरा है, एक बड़ी इलायची है। तो उसका छिलका मैं निकाल ले रही हूँ और उसके बीज डाल दूँगी। तो इसे भी हमें मिक्सर में इसका पीस कर पाउडर बना लेना है। तो तीनों चीज़ों को हम अलग-अलग पीस कर तैयार कर लेते हैं। जिस तरह से मैंने प्याज बताई हूँ इसे अलग पीसना है दरदरा, ये गरम मसाला अलग पीसना है और ये दही, सूखा मावा और खोपरा ये अलग से पीसना है। तो तीनों को अलग-अलग पीस कर तैयार कर लेती हूँ। 20 मिनट तक धीमी आंच पर गोश्त पकने के बाद मैंने गैस बंद कर दी थी और कुकर का सारा प्रेशर निकल चुका है। तो अब हम गोश्त को चेक कर लेते हैं। तो एक गोश्त की बोटी को चेक करके दिखा देती हूँ मैं। गरम है तो थोड़ा सा पानी डालकर चेक कर लेते हैं ताकि गोश्त की बोटी थोड़ी ठंडी हो जाए। ये देखिए यहाँ पर गोश्त हमारा गल चुका है, बस थोड़ी सी कसर बाकी है गोश्त में। तो अभी दूसरे मसालों के साथ हम इसे पका लेंगे। तो फिर से मैं एक बार गैस को चालू कर देती हूँ। और यहाँ पर देखिए जो मैंने दही, नारियल का बुरादा और खोया ली थी उसे पीस ली हूँ और बिरस्ते को इस तरह से देखिए दरदरा सा पीस कर भी तैयार कर ली हूँ। तो इस तरह से दरदरा टेक्सचर होगा ना, जब भी कोरमे में अच्छा सा दरदरा सा टेक्सचर आता है दानेदार। और ये खुशबू वाला मसाला जो खड़े मसाले बताई थी मैंने, तो वो भी पीस कर तैयार कर ली हूँ। तीनों मसाले हमारे तैयार हो चुके हैं। सबसे पहले हम ये दही, नारियल का जो बुरादा लिया था वो और सूखा मावा डाल देते।
फ्राई की हुई प्याज भी डाल देते हैं जो हमने इस तरह से क्रश करके लिए। और इसमें से ये मसाले का एक चम्मच पाउडर डाल देते हैं, बाकी एक चम्मच मैं लास्ट में डालूंगी। इसे मिक्स कर देते हैं और मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट तक हमें इसे अच्छी तरह से भून लेना है। हल्की सी मटन में कसर बाकी है, अभी ये मसालों के साथ उसे हम पकाएंगे। तो देखिए प्याज वगैरह जो भी मसाले मैंने डाली हूँ, डालते के साथ आप देख सकते हो कि कितना अच्छा कोरमे का ये जो दानेदार है अभी इसे टेक्सचर दिख रहा है। अभी इसे हम भूनेंगे तो और अच्छा दानेदार हो जाएगा। तो दो से तीन मिनट के लिए मैं इसे अच्छे से भून लेती हूँ। ये देखिए मसाले को मैंने दो से तीन मिनट तक भून ली हूँ। अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे गर्म करके। तो यहाँ पर मैंने आधे गिलास से थोड़ा ज़्यादा पानी गर्म कर ली हूँ। आधा गिलास मैंने पानी डाली उधर। गर्म पानी डालना है, ठंडा पानी नहीं डालना है। एक बार मिक्स करके बस कुकर का ढक्कन बंद कर लेंगे हम और एक सीटी लगा लेनी है हमें, ताकि जो गोश्त में थोड़ी सी कसर बाकी है वो पूरी तरह से गल जाए। मीडियम फ्लेम पर एक सीटी लगा लेना है हमें। कुकर में एक सीटी हो गई है और प्रेशर सारा निकल चुका है। हम फिर से चेक कर लेते हैं। माशाल्लाह खुशबू ही खुशबू आ रही है। अब फिर से एक बार गैस चालू कर देते हैं हम मीडियम फ्लेम पर और इसमें डालेंगे हम एक चम्मच पिसा हुआ गरम मसाला जो हमने पीस कर रखा है। तो पहले मैंने एक चम्मच डाली थी और अभी एक चम्मच डाल रही हूँ। और ये बचा हुआ कोई भी डब्बे में रख देंगे, अगली बार जब हम कोरमा वगैरह बनाएंगे चिकन मटन का तो उसमें आप डाल सकते हो। अब इसमें डालेंगे हम दो चम्मच केवड़ा वाटर। केवड़े वाटर से कोरमे में बहुत ही अच्छी खुशबू आती है। तो अगर आप केवड़ा एसेंस डाल रहे हैं तो तीन से चार ही कतरे डालना है उसमें, क्योंकि वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है। ये मैं केवड़ा वाटर डाल रही हूँ इसलिए दो चम्मच डाल देती हूँ। अब इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं और पाँच मिनट के लिए हमें इसे थोड़ा सा भून लेना है। गैस की फ्लेम मीडियम ही रखेंगे और मीडियम फ्लेम पर भून लेना है। इससे पहले जब कुकर बंद करते टाइम मैंने आधा गिलास गर्म पानी करके डाली ना, तो उस टाइम पर आप अपने हिसाब से पानी एडजस्ट करके डाल सकते हो, आपको जितनी ग्रेवी चाहिए उस हिसाब से। लेकिन जो कोरमा होता है वो थोड़ा सा कोरा ही होता है, सूखा सूखा सा होता है, मसालेदार इस तरह से। तो हम इसे पाँच मिनट के लिए भून लेते हैं। तो यहाँ पर पाँच मिनट हो गए हैं और देखिए कोरमे का टेक्सचर देख सकते हो आप, कितना दानेदार हमारा कोरमा बनके तैयार हो चुका है। सारे मसालों का फ्लेवर, खुशबू बहुत ही अच्छी तरीके से इसमें आ रही है। और आपने शादियों में, दावतों में इस तरह का कोरमा खाया ही होगा। और हमने बड़े के गोश्त से कोरमा बनाया है, वो भी कुकर में बनाया है, तो झटपट से बनकर तैयार हो गया है। आप रमज़ान में भी इस तरह से ये कोरमा झटपट कुकर में बना सकते हो। तंदूरी रोटी या फिर रुमाली रोटी, नान है, कुलचा है, पराठे है, किसी के साथ भी आप इसे खाओगे अच्छा लगता है खाने में और झटपट भी बनकर तैयार हो जाता है। तेल भी सब अलग से आ गया है। तो इस तरह से फटाफट आप कुकर में बड़े के गोश्त का कोरमा बना सकते हो।
इफ्तार पार्टी हो, ईद की दावत हो या फिर घर पे कोई स्पेशल प्रोग्राम हो, आप इस गोश्त के कोरमे को मेरी तरह से ज़रूर बनाकर ट्राई कीजिएगा। इंशाल्लाह आपकी तारीफ़ें ही तारीफ़ें होगी। उंगलियां चाटने पर मजबूर कर दे ऐसा जायकेदार goshtKaSalan पसंद आया हो तो Video को लाइक करना, अपने दोस्तों और रिश्तेदारों में शेयर करना। Channel को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर देना। अपना बहुत सारा ख्याल रखें, दुआओं में हमें भी याद रखें। फिर मिलते हैं इंशाल्लाह एक नई रेसिपी के साथ। अल्लाह हाफिज़।